हेलो बच्चों, तो आज हम exercise 1.4 का क्वेश्चन 3 एंड 4 को सॉल्व करेंगे chapter 1 का, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट इट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे मैंने पहले आपको बताया था, जो डिवीज़न का रूल आ, मैंने आपको बताया था। अभी हम 3 और 4 को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसको तो आप पहले कर चुके हो, तो अभी हम 3 और 4 को सॉल्व करेंगे। तो ये आ गया आपका 3। तो 3 का जो आपका रूल है, सेम रूल यहाँ पे भी फॉलो होगा। आ, जैसे यहाँ पे दिया है 369 डिवाइड बाई क्या, यहाँ पे क्या करने से, कितने डालने से यहाँ 369 रहेगा। दोनों तरफ पॉजिटिव है, 369 इक्वल है, तो एक ही ऑप्शन बचता है, वो है आपका 1, ठीक है। तो यहाँ पे पॉजिटिव integer 1 होगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा मोटा हो गया, थोड़ा सा पतला लेते हैं इसको, हाँ। तो यहाँ पे 1 हो जाएगा। सेम वे यहाँ पे माइनस सेवेंटी फाइव है और यहाँ माइनस वन है, दोनों तरफ माइनस है, तो यहाँ माइनस हो जाएगा तो फिर इधर प्लस हो जाएगा, तो फिर यहाँ पे आपका कोई भी एक पॉजिटिव integer रहेगा, तो क्या रहेगा, यहाँ पे 1 है तो फिर यहाँ पे 75 रहेगा, तो इसका ANSWER है 75। सेम वे यहाँ पे माइनस टू जीरो सिक्स है और यहाँ पे 1 है, इस तरफ नेगेटिव है, इस तरफ पॉजिटिव है, तो फिर दोनों नेगेटिव होने से इस तरफ पॉजिटिव हो सकता है, तो यहाँ पे आपका नेगेटिव रहेगा और 206 ANSWER रहेगा 206। सेम वे में इसको आप सॉल्व कीजिए और नेक्स्ट को मैं सॉल्व करता हूँ। यहाँ पे आप देखिए ANSWER है माइनस एट्टी सेवन और यहाँ पे प्लस है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे माइनस होगा और ANSWER होगा minus eighty seven. Minus eighty seven divided by one is equal to minus eighty seven. Same way आगे का आप खुद कर सकते हैं। आ, तो अभी क्वेश्चन नंबर 4 को सॉल्व करते हैं। Write 5 pairs of integer. A और बी को integer मानते हैं और इसको ए डिवाइड बाई बी करने से माइनस थ्री होगा, ठीक है। तो ऐसे इसका एक एग्जांपल दिया है 6 और माइनस टू का, यहाँ six divide by minus two is equal to minus three. ऐसे और 5 पेयर आपको integer को चूज, चूज करना है, जिसका अगर ए के साथ बी को डिवाइड करते हैं तो माइनस थ्री निकलेगा। तो इसमें हम पहले चूज करते हैं सबसे छोटा वाला माइनस थ्री डिवाइड बाई वन, क्या होगा, माइनस थ्री होगा। तो अब हमको दो पेयर मिल गया, एक और पेयर मिल गया माइनस थ्री और वन। और एक देखते हैं, जैसे यहाँ दिया है सिक्स माइनस टू, हम यहाँ पे माइनस सिक्स ले लेते हैं, minus six divided by टू ले लेते हैं तो तब भी माइनस थ्री ही निकलेगा। ठीक है, ये और एक पे एक पेयर हो गया। आ, और एक लेते हैं, जैसे नाइन लेते हैं, positive integer nine divided by three, but three करने से तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस थ्री करना पड़ेगा हमको। तो nine divided by minus three is equal to result भी माइनस थ्री निकलेगा। तो ये एक और एक पेयर हो गया। तो तीन पेयर में बता दिया, आगे का दो पेयर आप खुद सॉल्व कीजिए। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आगे का क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स और सेवन।